हेलो दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, what is the effect produced by the electric current in an electric motor. तो ये पूछ रहे हैं कि करंट का क्या इफेक्ट होते हैं, कौन कौन से इफेक्ट करंट प्रोड्यूस करता है मोटर में। तो देखिए, जो करंट होता है जब मोटर में वाइंडिंग से जब फ्लो होता है, मानो कोई करंट I flow हो रहा है, वाइंडिंग में नंबर ऑफ टर्न्स एन है, ठीक है, इसका कुछ रेजिस्टेंस आर होगा। तो जब करंट फ्लो होगा तो एन इंटू आई, इससे बनेगा एम एम एफ। तो जब एम एम एफ बनेगा तो इससे मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होएगी। तो एक तो मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस होएगा इससे करंट से, दूसरा अगर करंट फ्लो हो रहा है, रेजिस्टेंस है, तो क्या होगा, आई स्क्वायर आर लॉसेस होएंगे। आई स्क्वायर आर लॉसेस हो रहे हैं यानी कि हीटिंग इफेक्ट। तो करंट के फ्लो होने से इलेक्ट्रिक मोटर में कौन कौन से इफेक्ट प्रोड्यूस होते हैं, एक मैग्नेटिक और एक हीटिंग इफेक्ट। तो आंसर क्या हो जाएगा, magnetic as well as heating effect, option two. Next question पे चलते हैं। The rotating part of a DC motor is known as. तो मोटर में जो पार्ट रोटेट करता है वो क्या कहलाता है, रोटर। तो रोटर पे क्या होता है हमारा आर्मेचर, मोटर में रोटर को क्या कहता है, आर्मेचर। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन थ्री आर्मेचर। और जो स्टेशनरी रहता है वो कौन सा हो गया, स्टेटर। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Why is there air gap between the yoke and armature of an electric motor kept smaller. तो ये पूछना चाह रहा है कि जो हमारा योक होता है यानी कि जो स्टेशनरी पार्ट होता है वो और आर्मेचर के बीच में एक स्मॉल गैप रखा जाता है, तो वो क्यों रखा जाता है। देखो ये स्टेटर है और ये रोटर है, रोटर पे आर्मेचर वाइंडिंग होती है, तो ये बीच में ये ये गैप है, एयर गैप। तो ये पूछ रहा है कि एयर गैप क्यों रखा जाता है। तो देखो स्टेटर और रोटर के बीच में जो एयर गैप होता है वो इसलिए रखा जाता है ताकि दोनों पास में होंगे स्टेटर रोटर, तो क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स अच्छे से लिंक होगा और क्या हो जाएगा हमारा स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो सकती है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, to achieve a stronger magnetic field. और इसमें एक ऑप्शन और हो सकता है, मैकेनिकली क्लियरेंस दिया जाता है स्टेटर और रोटर के बीच में, इसलिए भी थोड़ा सा एयर गैप रखा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
The function of commutator in a DC machine is, तो कम्यूटेटर क्या करता है डीसी मशीन में? तो देखो कम्यूटेटर होता है वो क्या करता है, हमारा एसी को क्या करता है, डीसी में कन्वर्ट करता है। एसी वोल्टेज को क्या करेगा, डायरेक्ट वोल्टेज में कन्वर्ट करेगा। ये तो डीसी मशीन में पूछा तो डायरेक्ट ऐसे लिख दो। अगर आपसे पूछे कि जनरेटर में कम्यूटेटर का क्या काम है या मोटर में कम्यूटेटर का क्या काम है, तो देखो जनरेटर की बात करते हैं हम, तो जनरेटर क्या करता है, हमको इलेक्ट्रिक वोल्टेज जनरेट करके देता है। तो जनरेटर में क्या करेगा कम्यूटेटर, हमारा एसी को किसमें कन्वर्ट कर देगा, डीसी में। और मोटर के केस में क्या करेगा, मोटर में क्या करते हैं हम सप्लाई देते हैं, तो ये क्या करेगा, मोटर के केस में डीसी को एसी में कन्वर्ट कर देगा। देखो जब जनरेटर में कम्यूटेटर को हम क्या कहते हैं, रेक्टिफायर कहते हैं। एसी से डीसी में जो कन्वर्ट करता है उसको क्या कहते हैं, रेक्टिफायर। और जो डीसी से एसी में कन्वर्ट करता है उसको क्या कहते हैं, inverter. Mechanical rectifier, mechanical inverter, दो ऑप्शन हो जाएंगे। तो इसका आंसर तो क्या हो जाएगा, to change alternating voltage to direct voltage. इन पर बेस्ट क्वेश्चन भी आ सकते हैं, तो ध्यान रखना। जनरेटर के केस में एसी से डीसी में, मोटर के केस में डीसी से एसी में, क्योंकि जो हमारी आर्मेचर वाइंडिंग होती है उसमें हमेशा एसी ही फ्लो होता है। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। डीसी शंट जनरेटर हैज, तो शंट जनरेटर के कैरेक्टरिस्टिक्स बताने हैं हमको। तो देखो शंट जनरेटर के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, ये मान लो no load voltage E naught यहाँ पे होता है, तो ये कांस्टेंट होएगा नो लोड पे कुछ। तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स जो होंगे, जैसे जैसे करंट बढ़ेगा तो इसका वोल्टेज क्या होगा, थोड़ा सा ड्रॉप होना स्टार्ट कर देगा। तो आंसर क्या आएगा इसका, स्लाइट ड्रूपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स कर्व होता है सी डीसी शंट जनरेटर का। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which one of the following generators is used for charging batteries? तो बैटरी चार्ज करने के लिए शंट जनरेटर यूज लिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The speed of a DC motor is, तो देखो डीसी मोटर में या जनरे-, जनरेटर के लिए हम दो इक्वेशन पढ़ते हैं, वो दो इक्वेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक होती है E A equals to K phi omega N, एक तो ये इक्वेशन होती है, एक होता है torque equals to phi I A, जहाँ पे आई ए हमारा आर्मेचर करंट है, टी टॉर्क है, यहाँ पे ई ए जनरेटर वोल्टेज या बैक ई एम एफ होता है, के कांस्टेंट है, फाई फ्लक्स है और ओमेगा एन हमारी स्पीड है। तो इसमें पूछा है speed of a DC motor is, तो देखो यहाँ से स्पीड की वैल्यू निकालोगे आप तो क्या लिख सकते हो, omega N equals to E A by K. तो हमारा स्पीड किसके प्रोपोर्शनल हो गया, ई एम एफ के, सॉरी यहाँ पे फाइव और आएगा, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया फ्लक्स के। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, option first directly proportional to back EMF and inversely proportional to flux. Next question पे चलते हैं। The EMF of a DC generator depends on, तो ईएमएफ किस पे डिपेंड करता है? अभी अभी पढ़ा आपने E A equals to K phi omega N, तो यहाँ से आपको डायरेक्ट पता चल जाएगा स्पीड पे हमारा क्या हो रहा है, डिपेंड कर रहा है ईएमएफ। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, टू। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In a DC motor where does iron loss occur. तो देखो आयरन लॉस, आयरन लॉस दो कंपोनेंट होते हैं इसमें, एक hysteresis loss plus eddy current loss, इन दो के कारण बनता है। तो जो ये लॉसेस होते हैं ये उनके कारण होंगे जिसमें जिस पार्ट में हमारा ऑल्टरनेटिंग करंट या ऑल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जिसके लिंक में आएगी हमारे, उसी में ये आर्मेचर वो सॉरी आयरन लॉस अकर होंगे। तो देखो योक तो स्टेटर पार्ट होता है, फील्ड फील्ड प्रोड्यूस करता है, आर्मेचर हमारा कॉन्टैक्ट में आता है इनके में, तो आर्मेचर में क्या होंगे हमारे आयरन लॉस अगर होंगे। आंसर टू होएगा इसका, ये गलत लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The dummy coil in a DC machine is use to, तो डमी कॉइल हम किस लिए यूज लेते हैं डीसी मशीन में, ये मैकेनिकल बैलेंस के लिए यूज में लेते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा, bring about mechanical balance of armature, option three. Next question है, a simple method of increasing the voltage of a DC generator is. DC generator को वोल्टेज को कैसे बढ़ाया जा सकता है, तो E A equals to K phi omega N. तो अगर स्पीड बढ़ा देंगे हम तो क्या हो जाएगा हमारा, वोल्टेज भी बढ़ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ये वाला हो जाएगा, to increase the speed of rotation. Next question पे चलते हैं। The speed of a DC shunt motor is required to be more than full load speed, this is possible by. तो ये पूछ रहा है कि फुल लोड स्पीड से अगर हमको ज़्यादा करनी है डीसी शंट मोटर की स्पीड को तो क्या करें। तो देखो E A equals to K phi omega N, अगर हमको स्पीड बढ़ाना है, स्पीड की बात करते हैं कि ये तो कांस्टेंट है उसको छोड़ देते हैं, तो ये किसके प्रोपोर्शनल है, ई ई ए बाय फाई। अगर हमको स्पीड बढ़ाना है, अगर इसको स्पीड बढ़ाना है तो यानी कि फ्लक्स कम होना चाहिए, फ्लक्स कम होगा तो स्पीड बढ़ जाएगी। अब देखो जो हमारी फील्ड वाइंडिंग होती है उसमें करंट आई एफ फ्लो होता है, उसी के कारण क्या होता है, हमारा फ्लक्स प्रोड्यूस होता है। अगर हमको फ्लक्स कर, कम करना है तो हमको फील्ड करंट को कम करना पड़ेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा option two, decreasing the, sorry option four, reducing the field current. अगर फील्ड करंट कम होगा तो हमारा फ्लक्स कम होगा, अगर फ्लक्स कम होगा तो स्पीड इंक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। An EMF is induced in the winding of an armature of a DC generator when the armature rotates in। तो इसका आंसर तो आसान है, ईएमएफ कब इंड्यूस होएगा, जब हमारा आर्मेचर क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट होएगा। ऑप्शन टू इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The function of a commutator in a DC generator is, तो अभी पढ़ा था जनरेटर के केस में क्या करेगा कम्यूटेटर, एसी को डीसी में कन्वर्ट करेगा। तो option four, to change AC into DC. और मोटर के केस में क्या करेगा, डीसी से एसी में, ये हो जाएगा हमारा मोटर के केस में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The current flowing in the conductors of a DC motor is, तो जो कंडक्टर्स में मैंने बताया था आपको पहले भी, जब अपन पहले क्वेश्चन किया था जनरेटर और मोटर के केस में हम देख रहे थे कि जो कम्यूटेटर होता है वो क्या काम करता है। उस टाइम पे मैंने बताया था कि जो जो वाइंडिंग होती है हमेशा उसमें क्या करता है, एसी फ्लो होता है। तो ये पूछ रहा है कंडक्टर्स में करंट कौन सा फ्लो होगा, तो अभी बताया था वाइंडिंग यानी कंडक्टर्स, उसमें क्या होगा, हमेशा एसी ऑल्टरनेटिंग करंट ही फ्लो होगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, एसी। इसलिए ही तो हमको वाइंडिंग में एसी चाहिए होता है, इसलिए क्या करते हैं हम जब मोटर के केस में जब सप्लाई देते हैं, जब डीसी सप्लाई देंगे तो उसको एसी में कन्वर्ट करना ज़रूरी है। तो एसी में कन्वर्ट कौन करेगा, कम्यूटेटर। ऐसे ही जब जनरेटर की बात करते हैं हम तो उसमें आउटपुट में हमको डीसी चाहिए होता है, लेकिन जो हमारा कंडक्टर्स होते हैं यानी कि आर्मेचर होता है उसमें तो क्या होता है हमारे एसी ही जनरेट होता है। तो एसी को क्या करना पड़ता है, डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हमारे को कम्यूटेटर का यूज करना पड़ता है। तो आज के लिए इतने क्वेश्चंस काफ़ी हैं। ठीक है दोस्तों, बाय, थैंक यू।